साखरी टोला में गंगा कृषि यंत्र सामग्री सहकारी समिति मरिया महाराष्ट्र राज्य सरकारी विपणन संघ मुंबई के तहत साखरी टोला गोंदिया जिले के पूर्व पालक मंत्री ने आज सोमवार 29 मई को सालेकसा में श्याम लाल आबाद के गोडाउन में शासकीय सहायता धान क्रय केंद्र का उद्घाटन किया। कृषि उपज मंडी समिति आम गांव के अध्यक्ष व भाजपा जिला अध्यक्ष केशव मानकर, महाराष्ट्र प्रदेश भाजपा सचिव व पूर्व विधायक संजय पुराम, परसराम फंडे, श्रवण राणा आदि इस वक्त मौजूद रहे। पूर्व पालक मंत्री डॉक्टर परिणय फुके ने अपने उद्बोधन में धान उपार्जन केंद्र के उद्घाटन पर खुशी जाहिर की और किसानों को बधाई दी। फुके ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकार किसानों के कल्याण के लिए अच्छे प्रयास और उन्नत कार्य कर रही है। धान की खरीदी बढ़ाई जा रही है ताकि किसान अपनी कृषि उपज सरकारी दर पर खरीद सके। उन्होंने कहा कि संगठन किसानों के साथ हर मुद्दे पर समन्वय बनाकर उनका समाधान करे। संगठन को धान उपार्जन पर अधिक ध्यान देना चाहिए और उन्हें लाभ पहुंचाने का काम करना चाहिए। पूर्व पालक मंत्री ने कहा कि यदि धान खरीदते समय गोदाम में धान रखने में कोई दिक्कत आती है तो आगामी वर्ष में नए गोदाम का निर्माण कर दिया जाएगा। INBCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।